बिहार में बढ़ते अपराध को रोकने के लिए, इस पर अंकुश लगाने के लिए, इस पर लगाम लगाने के लिए विपक्षी पार्टी अब एक्टिव नजर आ रही है। विपक्षी पार्टी यानी बिहार की जो महागठबंधन है, महागठबंधन अब एकजुट है और सत्ता पक्ष की नींव हिलाने के लिए, उनकी जो नींव है उनको कमजोर करने के लिए सड़क पर उतरने का ऐलान कर दिया है। अब ऐलान जंग हो गया है और अब आंदोलन होगा पटना की धरती पर लेकर के पूरे बिहार के अलग-अलग जिलों में। जी बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, हम बात कर रहे हैं बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर के। बिहार में बढ़ते कई सारे घटनाएं वो दिन दहाड़े हो जा रही है। बीते दिनों आपने देखा होगा बिहार सरकार के पूर्व मंत्री वीआईपी मुखिया मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी जो 70 साल के थे, दरभंगा स्थित आवास पर उनकी हत्या कर दी गई है। उसके बाद से पूरे बिहार में हड़कंप मच गया कि बिहार में आखिर हो क्या रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का इकबाल खत्म होता जा रहा है क्या? क्या डीजीपी आरएस भट्टी की कोई नहीं सुनता है? क्या पुलिस प्रशासन इतना निकम्मा हो गया है? अपराधियों पर उनका डर क्यों नहीं है? अब सरकार क्या कह रही है, सत्ता पक्ष क्या कह रहा है, इन सब बातों पर ध्यान देने की जरूरत है। जब सत्ता पक्ष से सवाल पूछा जाता है, सत्ता पक्ष कहती है राजद को अपराध और अपराधियों पर बोलने का कोई हक नहीं है, वो उनको अपना शासनकाल याद करना चाहिए। चलिए हम आपकी बात को मान लेते हैं, उनको अपना शासनकाल याद करना चाहिए, लेकिन आपको पता भी होना चाहिए कि आपको सत्ता, सत्ता में आने से कितना साल हो गया है। 1 2 3 दिन नहीं बल्कि 17 से 18 साल हो गया अब सत्ता पर काबिज हुए हैं। बार बार उन्हीं गिनी चुनी बातों को क्यों दोहराते? बार बार 90 के दशक को याद कीजिए, लालू प्रसाद यादव के उस शासनकाल को याद कीजिए। लालू प्रसाद यादव का शासनकाल ठीक था खराब था इस पर हम टिप्पणी नहीं कर रहे हैं, लेकिन खराब था तो जनता ने उनको नहीं चुना। अब 17 साल 18 साल से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, सवाल आपसे होनी चाहिए। लेकिन जब आपके नेताओं से सवाल होता है, जब आपके, आ, मंत्रियों से सवाल होता है, तो बार बार वही घिसी पिटी लाइन जो उनको रटा रटाया जाता है। लालू प्रसाद यादव का वो शासनकाल, 90 के दशक का वो दौर, लेकिन अब 2024 का वो दौर कौन याद करेगा जब नाबालिग बच्चियों की हत्या हो जा रही है, जो छोटी-छोटी बच्चियां हैं, 3 साल के बच्चियों का रेप हो जा रहा है और घर में सोए बुजुर्ग की हत्या हो जाती है, छत पर छ-, सोए दो नाबालिग लड़कियों की हत्या हो जाती है, पिता की हत्या हो जाती है, मां किसी तरह जान बचाकर भागती है। इस पर सवाल कौन करेगा, ये जवाब कौन देगा? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आपको देना होगा, क्योंकि गृह मंत्रालय आपके पास है। भाजपा इस सवाल का जवाब देने में उतनी समर्थ नहीं है, क्योंकि बार-बार उनका कहना होता है गृह मंत्रालय हमारे पास नहीं है, हम जवाब कैसे देंगे। 2020 में जब, अ, एनडीए की सरकार बन रही थी तो लगातार सवाल उठने लगा था, क्या भाजपा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से गृह मंत्रालय अपने पास लेगी, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गृह मंत्रालय अपने पास रखा। लेकिन अब देखिए विपक्षी पार्टी एकजुट है और एकजुटता के साथ 20 जुलाई को सड़कों पर उतरने का ऐलान कर दिया है। पटना सहित जिला मुख्यालय में 20 जुलाई को प्रतिरोध मार्च किया जाएगा। बिहार में बढ़ते अपराध के खिलाफ 20 जुलाई को INDIA Gathbandhan का प्रतिरोध मार्च होगा और साथ ही साथ विधानसभा यानी विधानमंडल का सत्र शुरू होगा। उस विधानमंडल के सत्र में भी विधायकों के द्वारा, जो विपक्षी पार्टी के विधायक हैं, उनके द्वारा ये आवाज उठाई जाएंगी। बता दें आपको, बिहार में बढ़ते अपराध के खिलाफ पटना के राजद कार्यालय में INDIA Gathbandhan के तमाम नेताओं की बैठक हुई थी। इस बैठक में फैसला लिया गया, सभी INDIA Gathbandhan के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो 20 जुलाई को पटना के सड़कों से लेकर के पूरे जिला मुख्यालय पर जहां जो नेता हैं वो जाएंगे और सड़कों पर उतरेंगे और प्रतिरोध मार्च करेंगे। तो साफ तौर पर अब सीएम नीतीश कुमार की मुश्किलें बढ़ने वाली है, जो उनकी सत्ता है उनकी नींव हिलने वाली है, क्योंकि हर दिन हर न्यूज़पेपर से लेकर के टीवी चैनलों पर हेडलाइंस रहता है बिहार और बिहार और बिहार। बिहार का क्राइम रेट लगातार बढ़ता जा रहा है। वीआईपी मुखिया मुकेश सहनी के पिता की हत्या के बाद देखिए बिहार में उबाल हो रहा है। बिहार के अपराधियों का क्या होगा, ऐसे में सवाल उठता है, कब जाकर के इकबाल लौटेगा बिहार पुलिस का, कब इकबाल लौटेगा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे Social Bihar यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया।